जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Rohit ferro tech limited company के बारे में बात करेंगे। एक बार यह कंपनी अपने निवेशकों को मोटी कमाई कराने के बाद अब इसका शेयर प्राइस नीचे की तरफ धड़ाम हो रहा है। ऐसे में इसके निवेशक बहुत परेशान हैं, कहीं उनका पैसा डूब तो नहीं जाएगा या यह कंपनी आगे भी कुछ इस तरह की ग्रोथ कराने की दमखम रखती है। हर एक चीज़ के बारे में इस वीडियो में हम लोग तसल्ली से बात करेंगे, साथ में इसका एक शॉर्ट एनालिसिस भी करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इसमें फ्यूचर में क्या-क्या संभावनाएं हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, Rohit ferro tech limited company, यह कंपनी फेरो एलोय जिसे hindi में लौह मिश्र धातु कहते हैं, के साथ साथ आयरन और स्टील प्रोडक्ट का निर्माण करती है। 2003 में इस कंपनी की स्थापना हुई थी। इसका मार्केट कैप है 411 करोड़ रुपए। मार्केट कैप के लिहाज से आपको पता लग गया कि एक पेनी स्टॉक है और शेयर प्राइस है चौंतीस रुपये चार पैसा। यह हाई लगा चुका है उनसठ रुपये का। अधिकतम इस कंपनी का शेयर प्राइस यहाँ तक गया था, उसके बाद से डाउन हो रहा है। देखिए, शेयर बाजार में जब तूफान आता है ना, तो बड़ी और अच्छी कंपनियों के साथ साथ छोटी कंपनियों के प्राइस भी ऊपर की तरफ चढ़ने लगते हैं। यही कुछ कुछ इसके साथ भी हुआ था, लेकिन इसका फंडामेंटल उतना स्ट्रांग नहीं है, जिसके चलते इसका शेयर प्राइस जब नीचे की तरफ धड़ाम होना शुरू हुआ तो लगातार हो ही रहा है। आगे देखते हैं इसमें क्या-क्या संभावनाएं हैं। सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट इसका देखते हैं। अभी इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट नहीं आया है, तो सिर्फ क्वार्टर वन और क्वार्टर टू के बेसिस पर कुछ पता लगाने की कोशिश करते हैं। देखिए, क्वार्टर टू में जो सेल्स है इस कंपनी का क्वार्टर वन के मुकाबले बढ़ा है, यह अच्छी बात है। और कंपनी का जो रेवेन्यू है, जब सेल्स अधिक हुआ है तो रेवेन्यू भी अधिक हुआ है क्वार्टर टू में क्वार्टर वन के मुकाबले। क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू एक सौ चौरानवे करोड़ हुआ है, जो क्वार्टर वन में एक सौ उनसठ करोड़ था। वहीं अगर ईयरली बेसिस पर रेवेन्यू की बात करें, यानी कि 2020 और 2021 के कंपैरिजन में, तो रेवेन्यू ईयरली बेसिस पर कम हुआ है। देखिए, 2020 में कंपनी का रेवेन्यू सात सौ उनतालीस करोड़ का था, लेकिन 2021 में कम होकर 636 करोड़ का हो गया। लेकिन यहाँ देखेंगे तो क्वार्टरली बेसिस पर कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अब बात करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इसे शुद्ध इनकम कहते हैं hindi में, क्योंकि यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। तो यह अभी निगेटिव में है, अर्थात कंपनी को मुनाफा नहीं हुआ है। लेकिन अच्छी बात यह है कि क्वार्टरली बेसिस पर जब आप देखेंगे तो जो लॉस था वो कम हुआ है, क्योंकि क्वार्टर वन में कंपनी को 30 करोड़ का लॉस था, जो क्वार्टर टू में कम होकर सिर्फ 13 करोड़ का रह गया है। यानी कि लॉस कम हुआ है, तो भले प्रॉफिट नहीं हुआ है, लेकिन लॉस कम हुआ है तो यह भी एक प्रकार का प्रॉफिट ही हुआ। अब बात करते हैं अर्निंग पर शेयर की, तो देखिए अर्निंग पर शेयर भी नहीं बढ़ा है। क्वार्टर वन में earning per share minus one point one three था, जो क्वार्टर टू में माइनस सॉरी माइनस दो पॉइंट सिक्स वन है, यानी कि अर्निंग पर शेयर नहीं बढ़ा है और कम हुआ है। तो क्वार्टरली रिजल्ट, क्वार्टरली बेसिस पर हम देखा कि कंपनी का सिर्फ सेल्स और रेवेन्यू जनरेट हुआ है, लेकिन प्रॉफिट नहीं हुआ है। कंपनी के कुछ अदर्स फंडामेंटल की बात करें तो कंपनी के पास रिजर्व के नाम पर कुछ नहीं है, माइनस में है रिजर्व। रिजर्व जो कंपनी के पास होता है तो उसका एक फ़ायदा ये होता है कंपनी उसका प्रयोग अपने कर्जे को कम करने में करती है। लेकिन रिजर्व कुछ नहीं है, ऑलरेडी कर्जा कंपनी पर बारह सौ करोड़ का है। कंपनी के ऊपर कर्जा है और रिजर्व कुछ नहीं है। इसके अलावा अगर असेट की बात करें, असेट ग्यारह सौ पैंतीस करोड़ रुपया है, लेकिन अगर हम लायबिलिटीज़ की बात करें तो यह इकतीस सौ अठारह करोड़ रुपया है। अर्थात कंपनी के पास जितने रुपए की संपत्ति है उसको बेच भी देंगे, फिर भी जो लायबिलिटीज है, लायबिलिटी मतलब जो रुपया दूसरों को देना होता है या जो जो चीज़ें दूसरों को देनी होती है, तो लायबिलिटीज इकतीस सौ अठारह करोड़ का है, अर्थात इसके संपत्ति से अधिक है। यहाँ भी यह कंपनी घाटा में है। अब और बुक वैल्यू की बात करते हैं, देखिए बुक वैल्यू माइनस में एक सौ चौरासी रुपया। बुक वैल्यू क्या होता है कि अगर कंपनी मान लीजिए डूब जाता है तो जो उसके शेयर होल्डर हैं उनको कितना रुपया लौटाया जाए, इसे बुक वैल्यू कहते हैं। तो बुक वैल्यू हमेशा शेयर प्राइस के आसपास होना चाहिए, लेकिन यहाँ देखिए बुक वैल्यू माइनस में है, माइनस में अर्थात अगर कंपनी डूब जाती है तो शेयर होल्डर्स को कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन घबराने की बात नहीं है, ये कंपनी डूबने नहीं जा रही है, थोड़े से फंडामेंटल ठीक नहीं है, लेकिन उम्मीद है जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा उसमें ठीक हो जाएगा। अगर प्लेजिंग की बात करें तो देखिए प्लेजिंग क्या होता है, प्रमोटर्स के पास जो शेयर होते हैं अगर प्रमोटर्स अपने शेयर को गिरवी रखे हैं तो उसे प्लेजिंग कहा जाता है। तो प्रमोटर्स के पास बहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी है कंपनी में और पब्लिक के पास अट्ठाईस प्रतिशत। तो पब्लिक के पास जो शेयर है अट्ठाईस परसेंट तो है ही, लेकिन प्रमोटर्स के पास जो बहत्तर परसेंट हिस्सेदारी है उसमें पूरे के पूरे हंड्रेड परसेंट प्रमोटर्स ने अपने बहत्तर परसेंट शेयर को गिरवी रखा हुआ है। गिरवी क्यों रखा है? तो जब पैसे की कमी हो तो प्रमोटर्स अपने शेयर को गिरवी रख देते हैं और उसके बदले पैसे उठा लेते हैं। तो यहाँ भी कंपनी में दिक्कत है। अब ओवरऑल अगर बात करें तो देखिए कंपनी के फंडामेंटल्स उतने अच्छे नहीं हैं, आपने देखा। और अभी जो नए लोग इसमें एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए सलाह है कि अभी बाई मत कीजिए। बाकी जिनके पास इस कंपनी का शेयर है तो इसमें वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपना कर चलिए, देखिए क्या हो सकता है। लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि किसी भी कंपनी के शेयर निगेटिव में नहीं बेचना है, अर्थात घाटा में नहीं बेचना है। हम कुछ दिन वेट करेंगे, जब कंपनी में बेनिफिट होगा, कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट में बेचेंगे। उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।